हलो माइडियर स्टुदेंट्स वेलकम टू माइचैनल अलफा नलज बॉक्स इस वीडियो में आज हम NCRT क्लास 6 इंग्लिश पूरवी के यूनिट 2 फ्रेंशिप के दचेर चैप्टर को डिसकस करने वाले हैं यहां पर इसे शॉर्ट में एक्सप्लेंड करेंगे और साथ ही दादाजी हैं Mario को नए ने प्रेंश बनाने का बहुत शोख हैutral है उससे लगता है कि ऑसके बहुत सारे हैं वह सबसे फ्रेंश की तरह भी हैफ परता है लेकिन उसके दादा जी उससे संझाते हैं कि ऐसा नहीं है तुमें ऐसालगता है कि आपकर ऊसे इन एक शर्त लगाते है जिसमें वो कहते हैं कि अगर तुम हारे तो तुम मुझे fruit chart खिलाओगे और अगर मैं हारा तो मैं तुम्हे fruit chart खिलाओगा Mario इस बात के लिए जल्दी से तयार हो जाता है क्यूंकि वो बहुत साथा friend होने का show off करता है उसे ऐसा लगता है कि सभी उसके friend है इसके लिए उसके दादा जी एक magic invisible chair देते हैं और Mario से खेते हैं कि इसे अपने school ले जाओ और ले जाकर के अपने friend के सामने इसमें बैठना अगर तुम बैठ गए तो तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारे कितने friends हैं वो chair को अपने school ले जाता है और सभी friends के सामने उसे रख करके उसमें बैठने की कोशिश करता है एक्चुल में chair होती ही नहीं है उसके दादा जी सिर्फ उसे बताने के लिए ऐसा कहते हैं कि ये chair invisible है जब भी वो उस पर बैठने की कोशिश करता है इस तरह से गिर जाता है और उसमें से जादा तर जिने वो friends समझता है सभी हसते हैं उस पर मजाक उड़ाते हैं और last बार जब वो बैठने की कोशिश करता है तो इस तरह से बैठ जाता है उसे लगता है वो सक्सेस हो गया वो चेर पर बैढ़ गया लेकिन पीछे घूम करके देखता है तो उसके थ्री फ्रेंड्स उसको पकड़े हुए होते हैं ये फ्रेंड्स होते हैं गुनेत अस्मा और दीपा इस तरह से वो दादा जी के साथ लगाई हुई शर्त को हार जाता ह है और उसे समझ में आता है कि दादा जी उसे क्या समझाना चाहते हैं और उसे समझ में आता है कि असली फ्रेंड्स वो होते हैं जो मुसीबत में काम आए उसकी क्यार करें उसे सपोर्ट करें सबी chapters की तरह इस chapter में भी chapter को read करने से पहले activities दे हुई है उन्हें करना है let us do these activities before we read पहला question है write two words that come to your mind when you think of friendship जब आप friendship के बारे में सोचते हैं तो आपकी दिमाग में दो कौन से ऐसे words आते हैं जो friendship से related हो उन्हें लिखे आशर आप इस तरह से लिखेंगे two words that come to mind are caring and supporting यहाँ पर मैंने caring परवा करने वाला और support करने वाला लिखाए आपके mind में जो भी words आ रहे हैं उन्हें लिखे यहाँ पर आप well-wisher, trust इस तरह के word भी लिख सकते हैं A पर लिखा हुआ है now find some more words that are related to friendship from the grid given below You can search horizontally or vertically, there are eight words, one word has been marked as an example, the first letter of each word has been given in bold इस grid में friendship से related eight words दिए गए हैं पहला example यहाँ पर show है, helpful इसी तरह के eight और words है और हर word का first letter इस तरह से dark है, bold है उन्हें आपको सर्च करना है और इस तरह से circle लगाना है पहला word है helpful, friend ऐसा हो, जो helpful हो दूसरा laughter, friend ऐसा हो, जो की हसी मजाग करने वाला हो तीसरा hope, जिससे आप आशा कर सकें अगला है caring, जो आपकी परवाह कर सकें next है loving, प्यारा हो और आप से प्यार करें अगला है trust, जिस पर आप trust कर सकें, भरोसा कर सकें और last है support, जो आपको support करें 8 words आपको circle करना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एक और है यहां पर, यह है loyal, यानि वफादार हो B question है, fill in the blanks to complete the words which means the same as friend or friends, with the help of the meanings यहां पर कुछ words दिये हुई हैं और उसमें blanks दिये हैं इन्हें आपको fill करना है, जिनकी meaning friend या friends की तरह है और यहां पर कुछ sentences दिये हैं, जिनकी help से आपको इन्हें complete करना है first पर लिखा हुआ है, a person who you do with, together with ऐसा इन्सान जिसके साथ मिल करके आप कुछ करें, यहां पर दिये हुए blanks को complete करेंगे, तो word बनेगा partner, P-A-R-T-N-E-R second है, an informal word for friends, friends के लिए यू सुने वाला informal word लिखना है इसे fill करेंगे, तो word बनेगा buddies, B-U-D-D-I-E-S तीसरा है, a person who you spend a lot of time with, ऐसा person, ऐसा इन्सान जिसके साथ आप बहुत सारा time बितीत करते हैं इसे fill करेंगे, तो word बनेगा companion, C-O-M-P-A-N-I-O-N और last है, children who are in the same class as you at school, आपके school में, आपके class में जो बच्चे होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, इसे fill करेंगे तो word बनेगा C-L-A-S-M-A-T-E-S, class maths अगला है, let us discuss, पहला question है, Mario was very proud of having so many friends, state whether true or false Mario को बहुत घमण था, कि उसके बहुत सारे friend है, ये true statement है, क्योंकि Mario को ऐसा लगता था, कि उसके बहुत सारे friend है, मगर ऐसा था नहीं second question है, what did the grandfather take from the attic, अचीक मतलब होता है, अटारी, अटारी का मतलब है, roof गाउं वगएरा में, generally, roof को अटारी ही बोलते हैं, grandfather अटारी से क्या लेकर के आए, grandfather अटारी से एक invisible chair लेकर के आए थे, answer है, an invisible special chair, question number 3 है, what did Mario face any challenges, क्या Mario को कोई challenge चुनावती face करना पड़ा, इसका answer होगा, yes, मारियो को invisible chair पर बैठने का challenge face करना पड़ा, जो बहुत मुश्किल था, answer है, yes, he will face the challenge of sitting on a invisible chair, which is tricky, question number 4 है, will Mario be able to use the magic, क्या Mario magic का जादू का use कर सका, स्टोरी में बताया गया है, कि अगर Mario, जादू करसी invisible chair पर बैठ जाता है, तो उसको पता चल जाएगा, कि उसके real friends कौन से है, इस तरह से जादू काम करेगा, इस तरह से Mario, जादू का use करने के योग होगा, able होगा, answer आप इस तरह से लिख सकते हैं, the story suggests that if Mario managed to sit on the invisible chair, the magic will work, allowing him to tell who his real friends are, so if he can sit on it, he will be able to use the magic. Next, let us discuss में पहला कुशिन है, Mario सक्सेस्फुल सेट अन दा इन्विजबल चेर, on his first attempt, state whether true or false, क्या Mario, पहली बार में first attempt में सफलता पूरवग इन्विजबल चेर पर बैठ गया था, ये statement true है या फिर false, इस पिक्चर में देखिए, मारियो कई बार नीचे गिरा, इन्विजबल चेर पर नहीं बैठ पाया, इस तरह से ये statement false है, second question है, fill in the blanks with a suitable word, यहाँ पर blank space दिया हो है, यहाँ पर आपको एक suitable word को fill करके इसे complete करना है, Mario's grandfather challenged him to a bit of, पूरा complete sentence इस्तास हो जाएगा, Mario's grandfather challenged him to a bit of, fruit chart, उन्होंने fruit chart के लिए शरत लगाई थी, यहाँ पर question number one, question number two cover हो चुके हैं, question number three है, match the following characters with their action, यहाँ पर कुछ characters से दिये हुए हैं, और यहाँ पर actions दिये हुए हैं, इन characters को उनके correct action से match करना है, यहाँ पर लिखा हुआ है, गुनीत, अस्मा और दीपा, इसे match करेंगे A से, held Mario up so he wouldn't fall, गुनीत, अस्मा और दीपा ने Mario को उपर उठा लिया, जिससे वो गिर नहीं सका, और दूसरा है, many others, यहाँ पर friends की बात की जा रही है, इसे match करेंगे B से, made fun of Mario's attempt, जब भी Mario attempt करता थ इन विस्बल चेर पर बैठना चाहता था और गिर जाता था तो वो मजाग उडाते थे, next है, let us think and reflect, first question है, read the following lines and answer the question that follow, इन lines को read करेंगे और इसमें पुछे के questions के answer देजे, A पर lines है, take it, it's a very special chair as it's invisible, it's rather tricky to sit on, but if you take it to school and manage to sit on it, then the magic will work, and you will be able to tell who your real friends are, इसी ले लो, ये एक invisible, special type की chair है, चूंकि ये invisible है, इसलिए इस पर बैठना tricky है, मुश्किल है, लेकिन अगर तुम इसे अपने स्कूल ले जाते हो, और बैठने में काम्याब हो जाते हो, तुम magic काम करेगा, और तुम ही पता सलेगा के तुम्हारा real friend कौन है, यहाँ पर पहला question है, fill in the blanks with two words that describe the chair, the chair is, यहाँ पर पहला है, special, और दूसरा है, invisible, आप इस तरह से लिखेंगे, the chair is special and invisible, second question पूछा गया है, why was it tricky to sit on the chair, chair पर बैठना क्यों, मुश्किल था, chair पर बैठना मुश्किल इसलिए था, क्योंकि वो chair invisible थी, इसलिए उसे देखना और locate करना बहुत मुश्किल था, answer इस तरह से हो जाएगा, it was tricky to sit on the chair because it was invisible, making it difficult to see and locate, question number 3 है, why does Mario's grandfather call the chair special, Mario के grandfather ने दादाजी ने chair को special क्यों कहा, Mario के दादाजी ने chair को special इसलिए कहा, क्योंकि अगर वो उस chair पर बैठ जाता है, तो उसे अपने real friends का पता लग जाएगा, answer इस तरह से हो जाएगा, Mario's grandfather calls the chair special because it has the magic ability to reveal who Mario's true friends are, when he successfully sit on, beeper line दी हुए, wait wait, just a slight technical problem, he said, trying again, but again, he missed the seat, causing more surprise looks and laughter, Mario's wouldn't give up, Mario ने फिर से कोशिश करते हुआ कहा, रुको रुको, शायद कोई technical problem है, लेकिन वो फिर से चुक गिया स्रीट पर नहीं बैठ पाया, उसे बहुत आशर हुआ और हसी भी आई, और उसने हार नहीं मानी, first question है, fill in the blanks with a suitable reason, Mario says there was a technical problem, because, Mario ने कहा कि technical problem है, क्योंकि वह कुर्सी को देख नहीं बारा था, कुर्सी इन्विस्बल थी, answer है, Mario says there, there was a technical problem, because, he couldn't see the invisible chair, second question है, Mario's friends were very caring and helpful, state whether true or false, Mario के friends care करने वाले और help करने वाले थे, बिल्कुल थे, क्योंकि last में three friends ने उसे पकड़ लिया था, उसे गिरने नहीं दिया था, ये true statement है, part one video को last question है, choose the correct option to complete the sentence, sentence है, Mario wouldn't give up, this shows he is, Mario ने give up नहीं किया, हिम्मत नहीं हारी, वाह था, strong-willed, loving, supportive और hard-working, correct answer है, strong-willed, उसकी will बहुत strong थे, chapter की part two video, answer the following question से start करेंगे, this is the end of video, thanks for watching,